जय हिंद दोस्तों, एक बार फिर स्वागत है आपका अपने YouTube चैनल SAINIK JAANKARI पर। दोस्तों, आज का वीडियो पूर्व सैनिकों के लिए बहुत ही इम्पोर्टेंट है, क्योंकि इस वीडियो के अंतर्गत हम बात करेंगे ECHS स्मार्ट कार्ड के बारे में। क्योंकि जिन पूर्व सैनिकों ने बत्तीस K B E C H S smart card की जगह जो नया स्मार्ट कार्ड लागू हुआ है 64KB का अप्लाई किया है, लेकिन अभी तक उसका कोई स्टेटस पता नहीं है, बना या नहीं बना, कहीं फॉर्म तो रिजेक्ट नहीं हो गया, या बना तो कहाँ पर है, मिला नहीं। इसके अलावा जो सैनिक सेवानिवृत्त हो रहे हैं और उन्होंने ECHS card अप्लाई किया है, उसका क्या स्टेटस है, उनका भी कहीं फॉर्म रिजेक्ट तो नहीं हो गया या रिकॉर्ड से वेरीफाई हुआ नहीं हुआ, पूरी जानकारी इस वीडियो में लेंगे। तो आप सभी से निवेदन है कि इस वीडियो को अंत तक देखें और ज़्यादा से ज़्यादा पूर्व सैनिकों और आपके दोस्तों में शेयर करें, जिससे उनको भी इस समस्या से निजात मिल सके। सबसे पहले गूगल प्ले स्टोर ओपन करें और उसमें ECHS टाइप करें। ECHS टाइप करने के बाद आपके पास नीचे ECHS बेनिफिशरी ऐप नाम लिखा हुआ आ रहा है, इस पर क्लिक करें, इसको इंस्टॉल करें। और ओपन करें। अब आपके सामने मेन पृष्ठ पर ECHS beneficiaries app, app open हो चुकी है। इसके अंदर login to e clinic, new user, card status, ECHS contact, claim status query, hospital details. इसमें जो नए सैनिक है या जिन सैनिकों ने कार्ड दोबारा नया अप्लाई किया है वो केवल card status पर क्लिक करें। जो आपका मोबाइल नंबर कार्ड से लिंक है वो मोबाइल नंबर डालें और शो स्टेटस पर क्लिक करें। तीन कार्ड का डाटा खुला है, हमें एप्लीकेशन पर क्लिक करना है। अभी ये आपके सामने पूरा डाटा ओपन हो चुका है। 28 मई 2021 को ईमेल आईडी वेरीफाइड हुई थी, 28 मई को ही मोबाइल नंबर वेरीफाइड हुए थे, 29 मई 2021 को डिटेल्ड अपडेट हुई थी, 29 मई 2021 को डिटेल्ड अपडेट हुई थी, 29 मई 2021 को पेमेंट इनिशिएट हुआ था और 29 मई 2021 को ही पेमेंट रिसीव्ड सक्सेसफुली हुआ था।
उसके बाद में 29 मई 2021 से awaiting verification oblique response document from record office, क्योंकि मेरी पेंशन की डेट 30 नवंबर की थी तो उससे पहले रिकॉर्ड इसको वेरीफाई नहीं कर सकता, इसलिए 29 मई से ये वेरीफाई के लिए पेंडिंग था। फिर 21 जनवरी 2022 को रिकॉर्ड ने वेरिफिकेशन कंप्लीट कर दिया। अब इसके बाद में अपडेट नहीं आया है, क्योंकि ये वेरिफिकेशन होने के बाद जहाँ पर ECHS smart card बनते हैं ये डिटेल वहाँ पर गई है। जब आपके ECHS smart card बन जाएंगे, जब इसमें अपडेट होगा और जब आपके पास स्टेशन हेडक्वार्टर में भेजेंगे तो मैसेज आएगा। यानी कि इस ऐप के माध्यम से आप पूरा प्रोसेस आपके जो ECHS smart card है उसके बारे में जान सकते हैं कि कब बन रहा है, कहाँ पहुँचा है, कहाँ से हमारे को कलेक्ट करना है, किस प्रकार करना है। तो ये पूर्व सैनिकों के लिए ऐप बहुत ही इम्पोर्टेंट है। लेकिन सबसे मेन मुख्य मुद्दा यही है कि जो सैनिक पेंशन आए हैं और उनको कार्ड का पता नहीं है कि कार्ड का स्टेटस क्या है, तो वो इस ऐप के माध्यम से card status चेक कर लें। रिकॉर्ड ने वेरीफाई किया नहीं किया, कहीं आपकी एप्लीकेशन रिजेक्ट तो नहीं हो गई, कहीं स्टेशन हेडक्वार्टर में तो नहीं पहुंच गया है, वो पूरी जानकारी आपको इसके माध्यम से मिलेगी। तो दोस्तों, ECHS बेनिफिशरी ऐप के बारे में आपको जानकारी कैसी लगी? जानकारी अच्छे लगे तो comment करके ज़रूर बताएं और SAINIK JAANKARI चैनल को ज़्यादा से ज़्यादा दोस्तों में शेयर करें और सब्सक्राइब करें। एक बार फिर मिलेंगे नए video के साथ, तब तक के लिए जय हिंद।